एडिटर किंग आए हैं। हाँ जी, एडिटर किंग, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
सर आप पंचगव्य पे तो बड़े सवाल उठाते हैं, वो Buddha पे सवाल नहीं उठाए जो विनय विनय पिटक में बोला है सर्प चिकित्सा के लिए इलाज बोला है जो।
आज क्या कहा आपने? किस चीज़ की चिकित्सा के लिए?
सर्प चिकित्सा के लिए कि अगर सांप काट ले तो राख और मलमूत्र उन्होंने कुछ ख, खा, खाने को बोला है कि उससे सही हो जाएगा, Buddha ने बोला विनय पिटक में।
आप सबूत दिखाइए, सबूत दिखाएँगे तो हम ज़रूर मानेंगे, सबूत दिखाइए।
आपने पढ़ा नहीं लिखा तो आपके ही बापूजी ने।
नहीं, हमारे बापूजी ने कुछ नहीं लिखा है, buddha ने कुछ भी कभी कुछ नहीं लिखा है। भारत में Buddha का लिखा हुआ कुछ नहीं मिला है, पर सम्राट अशोक का लिखा हुआ मिला है, जिससे हम लोगों को Buddha के बारे में पता चला है। कागज़ का लिखा हुआ जो मिला है और भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, जैसे गिलगिट का इंस्क्रिप्शन मिल, अ, मिला है, मतलब उनके मैनुस्क्रिप्ट मिले हैं, लेकिन उसमें ये सब बातें तो नहीं लिखी हुई हैं। और भी मैनुस्क्रिप्ट में स्पिट्जर मैनुस्क्रिप्ट मिला, गंधारा मैनुस्क्रिप्ट मिला है पुरानी-पुरानी, उसमें भी ये सब लिखी हुई नहीं मिली है। ये तो आप लोग आके हमसे बताते ना चिकित्सा का, लेकिन जो आप बताते हो उसमें आप कह रहे हो कि मूत्र का Buddha कह रहे हैं, भाई Buddha तो चिकित्सक थे नहीं, वो कैसे कह देंगे? और आप कह रहे हो विनय पिटक, विनय पिटक वैसे किसके लिए होता है एडिटर किंग, बताइए?
सर आठ आठ बौद्ध भिक्षु अपने नियम खुद बना सकते थे तो लिखते थे विनय पिटक।
हाँ, तो लिखते थे तो लिखे होंगे उनके समय में, तो फिर मिलना चाहिए था ना सबूत। सबूत तो पुराना कुछ मिला नहीं है। और आपने कहा चिकित्सा के लिए है, आपने चिकित्सा के लिए कहा ना, तो चिकित्सा तो आजकल ayurveda कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है?
जी सर। सर ayurveda पे क्यों आ गए इतनी जल्दी उठ के?
चिकित्सा आपने कहा चिकित्सा विज्ञान, तो पहले चिकित्सा कौन करता था? मेगस्थनीज आया था तो उसने चिकित्सा विज्ञान किसको बताया था कि कौन चिकित्सा करते थे, कौन लोग चिकित्सा करते थे?
चिकित्सक वर्क करता होगा सर।
तो चिकित्सक कौन सा वर्ग था बताइए? अगर buddha ने चिकित्सा के लिए ऐसा कुछ कहा है तो चिकित्सक होगा उसी को कहा होगा ना, बताइए कौन चिकित्सा करते थे फिर?
बुद्धिस्ट लोग ही करते होंगे सर।
आज की डेट में चिकित्सा कौन कर रहा है?
सर डॉक्टर्स कर रहे हैं जो नॉर्मल लोग हैं, जो पढ़ाई करते हैं यही बायोलॉजी की वही करते हैं।
हम्म? अच्छा, तो अभी ayurveda की पढ़ाई कौन कर रहा है?
ब्राह्मण कर रहा है सर।
अच्छा, ayurveda की पढ़ाई ब्राह्मण कर रहा है। आ, तो अगर Buddha ने कहा था गोबर गोमूत्र राख खाने पीने के लिए, तो फिर तो ayurveda में ये सब चीजें लिखी हुई हैं। ayurveda पढ़ा है कभी आपने?
नहीं पढ़ा है।
नहीं पढ़ा है, कोई बात नहीं, हम आपको पढ़ा देते हैं। क्या-क्या चीज आपको चाहिए उसमें?
विनय पिटक में नहीं लिखी है सर, आप जैसा बोल रहे हैं नहीं लिखी है सर।
तो सबूत देना पड़ेगा ना आपको। अगर आप सबूत देंगे तभी तो हम लोग मानेंगे ना। हमने कहा कि बुद्धिस्ट की तो मैनुस्क्रिप्ट भी बहुत पुरानी मिली, इंस्क्रिप्शन भी बहुत पुराने पुराने मिले, लेकिन अगर उसमें आप ये दिखा देते तो हम लोग को समझ में आता। हम आपको दिखाते हैं। आपने आज जो चिकित्सा विज्ञान बना रखा है चरक संहिता, पंचगव्य तो दिखाता ही रहता हूँ मूत्र का, आपको दिखाता हूँ कि आपने चिकित्सा विज्ञान कहा है Buddha के नाम पे, लेकिन चिकित्सा तो आजकल आप कर रहे हो। अब ये देखें चरक संहिता चिकित्सा स्थानम, इसमें आप क्या लिखते हैं, पढ़ सकते हैं इसका हिंदी यहाँ पे नीचे जो अनुवाद लिखा है उसका हिंदी?
सर थोड़ा सा जूम कर दीजिए।
अब दिख रहा है?
जी दिख गया सर।
हाँ, पढ़िए इसको।
सिंह, भालू, तरछू और व्याघ्र का मांस और इनके अलावा मांस खाने वाले दूसरे पशुओं के बीच मांस या मृग का मांस है, ऐसा कहकर रोगी के मांस की वृद्धि के लिए उसे देना चाहिए। इसी तरह हाथी, गैंडा, घोड़ा इनके मांस को पकाकर कूट कर पीठ के समान बनाकर यह भैंस का मांस है, यह कहकर उसे खाने को दें। जिन पशुओं व पक्षियों का मांस मांसाहार के कारण पुष्ट है, उनका मांस तीक्ष्ण उष्ण लघु होने के कारण यक्ष्मा के रोगियों के लिए उत्तम होता है। यक्ष्मा के लिए उत्तम मांसों में चरक के गौमांस गौमांस भी गिनाया है। हाँ सर, पढ़ दिया।
अब ये बताइए, आपने यहाँ पे जो आपकी चिकित्सा विज्ञान है उसमें आपने पढ़ा कि इसमें मोर, तीतर, मुर्गा, हंस, सुअर, ऊंट, गधा, गाय, भैंस का मांस रोगी के शरीर का मांस बढ़ाने के लिए यक्षमा रोगी के लिए उत्तम है। ये चरक संहिता आप कह रहे हैं कि ब्राह्मण लोग पढ़ रहे हैं। आप अभी कह रहे थे कि buddha ये सब बताए हैं, लेकिन ये सब काम तो आप कर रहे हैं। मैंने किसी बुद्धिस्ट को नहीं देखा कि वो ये सब काम करके यक्षमा रोग ठीक कर रहा हो। ये काम आप खुद कर रहे हैं ना। और दिखाता हूँ ना मैं आपको, पूरा दिखाई देता हूँ यहाँ पे। हाँ, ये भी पढ़ लीजिए, सुश्रुत संहिता, चरक संहिता आपने पढ़ी, अब ये सुश्रुत संहिता भी एक बार पढ़ लीजिए।
क्या सर?
ये सुश्रुत संहिता भी है आपके ayurveda की, इसको भी एक बार पढ़ लीजिए।
ऊपर से पढ़ना है कि अर्थात घोड़े नीचे से पढ़ना है पूरा?
पढ़ लीजिए, नीचे से ही पढ़ लीजिए।
अर्थात घोड़ा, खच्चर, गधा, गाय, गधा, ऊंट, बकरा, मेढ़ा, मेद, बुआ आदि क्या दू, दूबा आदि गांवों में रहने के कारण ग्राम्य पशु कहलाते हैं। इनके मांस वातनाशक, शरीरवर्धक और कफपित्त करते हैं। मधुर रस, मधुर विपाक, अग्निदीपक, भूख लगने वाले और बलवर्धक हैं।
अब ये बताइए कि ये सब क्या है? ये क्या आपके यहाँ ये कौन सी चिकित्सा चल रही है भाई कि घोड़ा, खच्चर, गाय, गधा, ऊंट, बकरा, मेढ़ा, मेद, डूबा आदि गांवों में रहने वाले ग्राम्य पशु कहलाते हैं। इनके मांस वातनाशक, शरीर वर्धक और कफ पित्त करते हैं। बताइए। और अग्नि दीपक, भूख लगाने वाले और बलवर्धक हैं। हुँ? आपके तो गजब की चिकित्सा चल रही है। अब हमें लग रहा है कि आप लोग जिस तरह से buddha को अवतार बना लिए थे, उसी तरह से आप लोग अपना चिकित्सा विज्ञान भी चिकित्सा लिखने के लिए buddha का नाम ले लिए हैं और आप ही लोग प्रचार फैलाए हैं कि buddha कहते थे buddha, जबकि किताब आपकी किताब में लिखा है किसी बुद्धिस्ट को हमने नहीं देखा ऐसा। आप लोग कहीं ऐसा तो नहीं है ना कि buddha के नाम पर आप ही लोग ये सब काम करते थे, इसीलिए buddha buddha कर रहे हैं। लिखा तो सब आपकी किताब में है। अब ये चरक संहिता एक बार और पढ़िए तो, ये वाला पढ़िए तो, ये वाला चरक संहिता।
सर मेरी बात तो सुनिए पहले आप।
हाँ बोलिए, पूरी बात बोल लीजिए, बोलिए।
सर पहली बात है देवनागरी लिपि में मिला, इसका कोई पुराना एविडेंस नहीं है सर, तो ये कैसे मान ले कि ये ह- ब्रा- हम हमारे लोगों ने ही लिखा है, ब्राह्मणों ने लिखा है सर।
हाँ, अब हम आपको सबूत देते हैं। अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। देखें, देवनागरी लिपि में आप ही लोग लिखते पढ़ते हैं, आप ही लोग लिखे पढ़े। जब देवनागरी लिपि से जितनी लिखावट पढ़ावट हुई, धर्म ग्रंथ लिखे, उसमें तो हम बहुजनों को आपने अनपढ़ बना दिया। आप ही ब्राह्मण लिखते पढ़ते थे, आपके सारे धर्म ग्रंथ देवनागरी में मिले। बुद्धिस्ट के मिलते हैं पाली प्राकृत में, सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन मिले धम्म लिपि में, जो आप लोगों को पता नहीं थी। तो जब आप ये क्लेम कर रहे थे, सेम क्लेम जब आप कह रहे थे कि विनय पिटक का, तो आपको उनकी ही लिपि में उस समय की जो धम्म लिपि थी उस लिपि में लिखा हुआ आपको सबूत दिखाना था, जो आप नहीं दिखाए। लेकिन ये आपकी ही किताब आज भी आपके सिलेबस में लागू है। आज भी जो ayurveda पढ़ता है उसके यहाँ चरक संहिता, सुश्रुत संहिता पढ़ाई जाती है, देवनागरी लिपि में आज भी पढ़ाई जाती है। आपने लिखी भी देवनागरी लिपि में है, इसीलिए ये सही है। आपको जब विनय पिटक का धम्म लिपि में लिखा हुआ आप दिखाएंगे तब आपकी बात प्रमाणिक होगी। लेकिन आप लोग देवनागरी में ही लिखते थे तो ये आपके लिए एकदम प्रमाणिक, सटीक प्रमाणिक है। एक तरह से कहा जाए तो अपने मुंह ऊपर करके अपने ऊपर थूक दिया है, ये चीज हुआ है यहाँ पे। चलें एक बार इसको फिर से पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए ना, आप खुला है तो ये चरक संहिता वाला ये भी पढ़ लीजिए, यथार्थ पढ़िए इसको, फिर आगे बात करते हैं।
अर्थात गौमांस वातजन्य रोगों, पीनस रोग, विषम ज्वर, सूखी खांसी, थकान, भस्मक रोग और मांस क्षयजन्य रोगों के हितकारी होता है। रोगों में हितकारी यह तथ्य उन
अब बताइए, अब एक एक मिनट, एक मिनट। अब बताइए, यहाँ पे आपने ये गोमांस वातजन्य रोग, पीनस, विषम, सूखी खांसी, थकान, भस्मक मांसजन, क्या क्या आपने यहाँ लिख दिया। आप लोग इस सब का इस्तेमाल करते हो। और आइए आपको और दिखाते हैं ना, आपको बवासीर आपका सही करते हैं ना यहाँ पे, यहाँ से पढ़िए तब आपका जवाब मिलेगा। ये चरक संहिता का ऊपर से पढ़िए।
सर आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे, आप पढ़वा रहे हैं सर उतनी देर से, म्यूट भी कर देते हैं आप।
ये एक, एक मिनट, एक मिनट, एडिटर किंग झूठ मत बोलिए। ये बात बिल्कुल सही है कि यहाँ मैं सबसे कम बोल रहा हूँ, आप ज्यादा बोल रहे हैं। और आपको जैसा पता है कि यहाँ पे सिर्फ सबूतों पे बात होती है। आपने एक क्लेम किया, हम उसी पर चर्चा कर रहे हैं ना, हम सबूत दिखा रहे हैं कि आप जो जो क्लेम किए हैं buddhism पे, वो सारी चीजें तो आपकी किताब में लिखी है, आप अपने किताब में लिख के बैठे हैं, वही चीज आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज भी आप लोग दिखाया जाता है कि गोबर उठा के खा जाते हैं पंचगव्य में, गोबर गोमूत्र उठा के आप खा जाते हैं, ये आप लोग, लेकिन कोई बुद्धिस्ट तो ऐसा नहीं करता। लेकिन आप कह रहे हैं कि buddha ने ऐसा कहा है। अगर buddha ने कहा होता तो बुद्धिस्ट ऐसा करते, लेकिन कर रहा है ब्राह्मण, ब्राह्मणवादी। तो इसका मतलब यह है कि जैसे buddha को आपने नौवा अवतार बनाया, वैसे ही आपने इन विनय पिटकों में आपने जो कह रहे हैं आपने फर्जी लिख लिया होगा जबरदस्ती। अंग्रेजों के समय में घालमेल आप कर ही रहे थे, आपने लिख लिया होगा ना, क्योंकि आप लोग गोबर गोमूत्र पीते हैं। आप जो कह रहे हैं, ये देखें खूनी बवासीर नष्ट करने का, आपका उपाय दिया हुआ है। पढ़िए, अपनी किताब पढ़िए ना। जो जो बातें आप buddha पे कह रहे हैं, बुद्धिस्ट नहीं फॉलो करते वो, क्योंकि उनकी वो प्रैक्टिस नहीं है ना, आपकी प्रैक्टिस है, इसीलिए आपकी किताब में मिल रहा है। अब पढ़िए ना एक बार इसको, इसको पढ़िए फिर आगे बढ़ते हैं।
जी सर।
पढ़िए।
ये अर्थात से पढ़े नीचे से।
ऊपर से पढ़िए, ऊपर से।
अर्थात खूनी बवासीर को नष्ट करने के लिए जंगली मृग और पक्षियों के मांस का रस देना चाहिए। और अर्थात जंगली मृग और पक्षियों के मांस रस में खट्टे अनार का रस मिलाकर कुछ
बताइए, आपके शंकराचार्य को बवासीर कहा जाता है ना, भगंदर हो गया था, बवासीर से भी ऊपर।
बना।
यही खिला पिला दिए होते कम से कम ठीक हो जाता। चलिए ये पढ़िए, ये वाला पढ़िए चरक संहिता का।
सर मुझे भी तो आप बोलने दें, आप पढ़वाए जा रहे हैं, इतना पढ़वा के आप।
अरे सबूत देखें, आप बोल तो आप ही रहे हैं ना, बस सबूत बोल रहे हैं। आप जब यहाँ आए हैं, आप या तो सबूत कुछ लेके आए होते तो समझ में आता, आप सबूत लेके आए नहीं हैं तो सबूत हमने खोल दिया, समझ रहे ना, सबूत हमने खोल दिया। आ, आप ही बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे हैं, हम तो चुपचाप सुन रहे हैं आपसे, बोल आप रहे हैं। लेकिन बात क्या हो रही है ना, कोई सुनेगा तो कहेगा कि देखो ये लड़का जो बोल रहा है सबूत बोल रहा है, समझ रहे ना, आप भी जो बोल रहे हैं वो सबूत बोल रहा है। तो बोलिए, पढ़िए, आप ही ना बोल रहे हैं, मैं थोड़े बोल रहा हूँ। पढ़िए, इसको भी पढ़ लीजिए।
जी सर जी। और पढ़ना है क्या सर अभी?
अरे पढ़ते जाइए ना, आज हम लोग पूरा ज्ञान विज्ञान देखेंगे ना, आज पूरा कंसेप्ट क्लियर कर देंगे कि विनय पिटक आज पूरा कंसेप्ट क्लियर कर देंगे कि चरक संहिता ayurveda का कंसेप्ट क्लियर कर देंगे आज, सबका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा।
सर मैं अब मेरे पास नहीं, यही पढ़ूंगा, इसके बाद नहीं पढ़ूंगा मैं।
पढ़िए ना इसको। अच्छा चलिए पढ़िए।
खरहा, हिरण, लावा, कपिंजल, गोराया इनके मांस को विधि पूर्वक बनाकर उसमें अम्ल रस के मधुर रस और मरीच का चूर्ण मिलाकर भात के साथ खाएं, अथवा मुर्गा, मोर, तीतर के मांस के साथ भात खाएं, अथवा ऊंट और लोमड़ी के मांस के साथ अन्न का सेवन करना चाहिए। दूसरे और तीसरे योगी में या योगों में भी मांस रस में खट्टा और मीठा मिला देना चाहिए। ये तीनों नुस्खे योग उनके लिए जिन शरीर जिनके शरीर में बात की बात की प्रधानता हो और रक्त अधिक मात्रा में निकलता हो।
बताइए, अब बताइए आपने कौन सा जीव छोड़ा यहाँ पे?
पढ़ दिया।
हम्म, एक जीव आपने नहीं छोड़ा। खरहा, हरिण, लवण, कपिंजल, गौरैया, बताइए गौरैया ना छोड़ा। एड़, मृग विशेष, इनके मांस कुछ ना छोड़ा आपने, भात में मिला मिला के आपने खिला दिया। मुर्गा, मोर, तित्तर, बटेर कुछ ना छोड़ा आपने। ऊंट और लोमड़ी के मांस आपने ना छोड़ा, बताइए आप। हम्म, और तो और ये देखिए मेन चीज तो अभी बचा हुआ है आपका भाई, हिचकी। ये देखिए, हाँ, खांसी में मांस रस लीजिए। आपको यही पसंद था ना, गोबर और लीद वाला। आप कह रहे थे कि चिकित्सा में Buddha क्या कहे हैं, गोबर और लीद वाला आ गया आपका भाई, सबसे फेवरेट आ गया। एक बार इसको पढ़ लीजिए, फिर आपको दोबारा कभी नाम नहीं लेना पड़ेगा। पढ़ लीजिए, आपके ayurveda में पढ़ाया जा रहा चिकित्सा विज्ञान, जो आप पूछ रहे थे अब आया है, पढ़ लीजिए।
सर इसके बाद नहीं पढ़ूंगा, इसके बाद मैं अपने सवाल पूछूंगा।
हाँ पूछिएगा, पढ़ लीजिए।
अनेक रोगों की चिकित्सा में गोबर व <laughs> लीद का सुश्रुत ने विधान किया है। अश्मरी, पथरी रोग का इलाज बताते हुए कहा गया है कि घृतों के लिए कहे वर्गों के द्रव्यों को, को लेकर तिल नालों तिल नालों से जलाकर इनको भेड़ के मूत्र में खौलकर छान ले और उसमें गाय बकरी आदि पशुओं के गोबर गोबर लीद आदि को जला जलाकर बनाया क्षार मिलाकर उसे धीरे धीरे पकाएं। पकाते समय उसमें उसका दिगड़ और त्रिकटु मिला दें। यह क्षार अश्मरी गुल्म तिल्ली का बढ़ जाना और शर्करा को नष्ट करता है। पढ़ दिया सर।
अब तो आपका एक बात क्लियर हो गया होगा ना, जो आपका प्रश्न था कि आप कह रहे थे कि विनय पिटक में Buddha जो हैं चिकित्सा विज्ञान में आपको बता रहे थे कि मूत्र और गोबर खाने के लिए, यही था ना आपका सवाल? क्यों एडिटर किंग?
जी सर।
आप ये बताइए कि अगर Buddha बता रहे थे तो उसका तो सबूत हम लोगों को नहीं मिला, कोई ना मैनुस्क्रिप्ट मिली ना कोई इंस्क्रिप्शन, आप ही लोगों ने हम लोगों को बताया, आप ही लोगों ने किताब कंपाइल करके हम लोगों को बताया, ठीक है हमने मान लिया। लेकिन एक बात बताइए, ये किताब तो आप पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लाए हैं, ये किताब तो आप लोग जो हैं ayurveda में अप्लाई करते हैं, आज पढ़ा रहे हैं बच्चों को, और इसमें आप लोग गोबर गोली खुद इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोगों ने विनय पिटक में खुद ये बात लिख दी और buddha के नाम पर ये अलाउ किया कि buddha कह रहे हैं? अगर buddha ये बात कहते हैं तो बुद्धिस्ट लोग ना ये सब खाते गोबर लीद, ये तो आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे आपने मूत्र कह रहे थे, आप भेड़ के मूत्र आप पी रहे हैं, पंचगव्य में तो आप गाय का मूत्र पीते थे। देखिए आपका ये वैज्ञानिक जो है सुश्रुत संहिता भेड़ का भी मूत्र चेक करके पी के रखा हुआ है, ये भी आपको बता दिया कि भेड़ का मूत्र जो है वो पी लो, पथरी उथरी का सब इलाज कर दिया, गोबर लीद का सुश्रुत ने विधान किया है, हुँ? ये सारा चीज। तो अब बताइए आपका क्या प्रश्न था, कुछ बच गया हो तो वो भी दुविधा दूर कर दे।
सर मेरी बात सुनिए, ये देवनागरी लिपि में लिखा हुआ है, कोई पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट इसकी नहीं, तो ये अभी ये हजार साल के अंदर लिखा गया, तो सर इसको हम कैसे प्रमाण मान लें कि आप सही बोल रहे हैं?
बोलिए। हम्म। हम्म। अच्छा, आपका रामायण कौन सी भाषा में मिला है और महाभारत और वेद कौन सी लिपि में लिखा हुआ मिला है, ये बताइए।
वेद शायद देवनागरी लिपि और शारदा लिपि में मिले हैं।
चलिए, देवनागरी लिपि में मिला है, ठीक है। अच्छा, महाभारत रामायण किस लिपि में मिले हैं?
देवनागरी लिपि में।
और ये चरक संहिता सुश्रुत संहिता जो अपने ayurveda में पढ़ा रहे हैं, ayurveda की क्लासेस में पढ़ा रहे हैं, वो कौन सी लिपि में आप पढ़ा रहे हैं?
देवनागरी लिपि में ही पढ़ा रहे हैं, इसमें भारत में प्रचलन में देवनागरी।
तो हाँ हाँ, देवनागरी में पढ़ा रहे हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी आप ढोके लाए हैं, तो आपको किस बात का डाउट है भाई? एक ये होता है ना कि किसी ने कोई दावा कर दिया, उसका पुराना मैनुस्क्रिप्ट नहीं मिला, आप तो इसको पढ़ा रहे हैं, दवाएं बना रहे हैं। आज भी आपकी जो ayurveda की दवाएं आती हैं उसको एक बार उठा के पढ़िए ना, उसमें क्या क्या कंटेंट लिखा है। उसी में किसी में लिखा होगा गोबर गोमूत्र सब लिखा होगा, लीद विधि सब लिखा होगा। ये देख लीजिए आपका यहाँ पे सुश्रुत संहिता लिखता है, शिवत्र फुलबहरी के इलाज के लिए हाथी की लीद को जलाकर उसे उस हाथी के मूत्र में घोलकर दवाई बनाई जाती है। तो आप जो कह रहे थे ना, ये तो हमें तो यही लग रहा है कि आप जो कह रहे थे कि अब buddha जो है कह रहे हैं कि टट्टी और मूत्र का, मुझे तो लग रहा है कि आप जो है यही लीद और मूत्र खुद पीने के लिए, अपनी दवा में डालने के लिए, अपनी चिकित्सा में डालने के लिए Buddha के नाम पे लिख लिए, क्योंकि आप जब कुछ कहेंगे तो कोई मानेगा नहीं, आप Buddha के नाम पे कह देंगे तो कोई मान भी लेगा। तो ये आप लोगों का काम है कि आप लोग यही सब काम करते हो और नाम बार बार Buddha का लेते हो। पूजा पाठ आप करते, अवतार आप बनाते। बताइए, आपने जितने अवतार बनाए, चाहे मत्स्य अवतार हो, वो buddhism में मत्स्य पाया जाता। आपने कूर्म अवतार बनाया, कच्छप अवतार बनाया, सब बुद्धिस्ट में पाए जाते हैं। आपने वराह बनाया, वराह बुद्धिस्ट का शिल्पकला है। आपने नरसिंह बनाया, नरसिंह Buddha को कहा जाता है। आपने राम कृष्ण बनाया, ये दोनों राम वासुदेव जो हैं buddha के जातक कथा है। Buddha को तो आपने बना ही लिया, कल्कि आज तक हुआ ही नहीं। तो हर चीज आप buddha का ही तो उठा के लेके चल रहे हैं। तो चिकित्सा भी जो आपने ये बनाई है, इसमें भी आपने अगर Buddha का नाम दे के या खुद ये सब काम कर रहे हो, गोबर गोमूत्र लीद खा रहे हो, पी रहे हो, तो ये आपका कहानी है ना कि Buddha के नाम पे आप कर रहे हो। भाई बुद्धिस्ट तो आज तक कोई ऐसा नहीं करता, हमने आज तक एक बुद्धिस्ट को नहीं देखा जो अपने महाविहार में गाय पाल के रखा हो, कहता हो कि भाई इसका तो हम मूत पी रहे हैं, इसका गोबर लाए हैं, ये बड़ा पवित्र है। लेकिन आप लोगों के तो वीडियो आते हैं, ब्राह्मण गाय का पूंछ उठा देता है, नीचे लगता है नहाने, कहता है ठंडा में गरम गरम नहा नहा रहा हूँ। कभी देखा जाता है कि सीधे सीधे गोबर उठा के मुंह में डाल लेता है। एक बार तो ऐसी प्रतियोगिता चल गई थी कि गोमूत्र लेके घूम रहे थे सब, देखो मैं पी रहा हूँ, पी पी के चीख करके दिखाते थे, देखो मैं गोमूत्र पी रहा हूँ, गोमूत्र पी रहा हूँ। तो ये सब काम आप लोग करते हैं। एडिटर किंग, मेरे ख्याल से आपको पूरा जवाब दे दिया हूँ। चले फिर।